भारत माता की वंदे वंदे वंदे।
ये सारे बच्चे दूर से आ रहे हैं, इससे साबित होता है कि इन लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। और ये चार दिसंबर से जो है रैली हमारी जो है फिजिकल वाली जो परीक्षा होगी ये रायगढ़ में आयोजित होगी। इसके लिए हमारे बच्चे प्रयास कर रहे हैं और मैं समझता हूँ इसमें से काफ़ी बच्चे हमारे उस पर सफल भी होंगे।
क्योंकि गांव के जो गरीब बच्चे सब दसवीं पास होकर के भटक जाते हैं, क्योंकि एजुकेशन इतना महंगा है। अगर इस चीज़ को लगातार साल भर तीन सौ पैंसठ दिन शासन अगर करे तो बहुत ही आने वाले समय में रोज़गारों की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी।
मैं खोपली से आता हूँ, यहाँ से 20 किलोमीटर दूर पड़ता है। वहाँ हमें कोच की सुविधा नहीं थी। ये सर लोग के माध्यम से हमें पता चला कि durg में हमें ट्रेनिंग दिया जा रहा है रविशंकर स्टेडियम में।
पहले हम लोग बिल्कुल भी नहीं कर पाते थे, हम लोग को वर्कआउट का बिल, बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। हम लोग चाहते इसको और भी बढ़ाया जाए जिससे हम लोग को और भी आगे मदद मिले, हम लोग फिजिकल का ट्रेनिंग अच्छे से कर पाएँ।
दो महीने बाद है।
और आज के डेट में ये आराम से 10 राउंड देन एक घंटे का वर्कआउट कर लेते हैं और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है क्योंकि इनका बैकग्राउंड जो है स्पोर्ट्स का कम रहा है।
जब मैं पहले दौड़ती थी तो पंद्रह मिनट बस दौड़ती थी, अब लेकिन यहाँ आने से ट्रेनिंग लेने से एक घंटा रेगुलर हो सकता है और सोलह सौ मीटर का ट्रायल देने से नौ मिनट होता था, जिसमें यहाँ आने से मैं एक्सीलेंट मार सकती हूँ।
एक बार एकदम शॉर्ट में बता देंगे कि कैसे आप लोगों से जुड़ सकते हैं, कैसे जो कैंडिडेट हैं जिनको नहीं पता है थ्योरी की तैयारी और प्रैक्टिकल की तैयारी किस प्रोसेस से कर सकते
देखिए, हम लोग नियमित रूप से इसके लिए प्रयास करते हैं।
भारत माता की वंदे वंदे वंदे, भारत माता की।
हैं। बिल्कुल नमस्कार, जय जोहार, जय chhattisgarh. स्वागत है आप सभी का भिलाई TIMES में। तस्वीर में आप जोश से भरे हुए युवाओं के चेहरे देख पा रहे होंगे, पसीने से लथपथ ये शरीर देख पा रहे होंगे और आपको बता देते हैं ये जोश से भरे चेहरे किन के हैं। भारतीय थल सेना में Agniveer की जो भर्ती है उसकी तैयारी कर रहे लगातार ये युवा हैं जो देश की सेवा में अपनी पूरी जिंदगी देने को तैयार हैं। और आप तस्वीर में देख सकते हैं इन्हें फिजिकल जो है ट्रेनिंग कंप्लीट हो चुकी है आज और इसके बाद जाने वाले हैं आगे, जिसके बाद Agniveer में इनकी भर्ती होगी। तो हमने इसके पहले भी आपको खबर दिखाई थी कि कैसे जो है, अ, थ्योरिटिकल एग्जाम होते हैं Agniveer में भर्ती के लिए, उसके बाद प्रैक्टिकल एग्जाम की तैयारी होती है, उसके बाद सीधा सेना में भर्ती होती है। तो बात कर लेते हैं सर से, कोच साहब हमारे साथ में मौजूद है। सर, तैयारियां जो है लगभग खत्म होने को और इसके बाद जो है असली परीक्षा है, कितनी तैयारी हो चुकी है और सब युवा कितने जोश में भरे हुए हैं?
ये बच्चे जब एक महीने से ऊपर हो गए हैं इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होते होते और आज के डेट में ये आराम से 10 राउंड देन एक घंटे का वर्कआउट कर लेते हैं और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है क्योंकि इनका बैकग्राउंड जो है स्पोर्ट्स का कम रहा है। उसकी अपेक्षा देखा जाए तो ये आज के डेट में बहुत ही अच्छे पोजीशन पे हैं और बहुत अच्छी स्कोरिंग करेंगे। और ये आने वाले समय में जो दिसंबर है, अभी तो समय बहुत है अपने पास, आराम से ये जो है क्वालिफाई अपने अपने जो इतना भी इनकी जो स्कोरिंग है वो आराम से हो सकता है और इनकी सफलता निश्चित है। मैं इतने मेरे थर्टी थ्री इयर्स की सर्विस में मैंने अभी तक बहुत सारे बच्चों को जॉब तक पहुंचाया है और ये बैच जो है मुझे अभी मिला और मैंने इनको कन्वर्ट किया है। और ये जितने बच्चे जो बैकग्राउंड बहुत दूर दूर से आते हैं, लेकिन समय पे उपस्थित होकर अपनी प्रैक्टिस तैयारियां बड़े जोश शोश के साथ करते हैं।
डेडिकेटेड नजर आता होगा सर।
बिल्कुल डेडिकेटेड है और सर का मार्गदर्शन और सर का आशीर्वाद बराबर रहा है।
हम्म।
बराबर सर अपने बात रखते हैं, बताते हैं, अपनी चीज़ें जो है उसको हम फुलफिल करते हैं, पूरी कोशिश करते हैं। बाकी सर।
बिल्कुल, रोजगार अधिकारी राजकुमार कुरे सर भी हमारे साथ में मौजूद हैं। सर, लगातार जो है सरकार पहल करते रहती है कि हर युवाओं को आगे लेकर जाना है, चाहे वो कोई भी फील्ड हो। अब जो है तैयारियां कंप्लीट हो चुकी है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहुत अच्छी खुशी की बात यह है कि हमारे दोनों ट्रेनर्स काफ़ी डेडिकेशन से लगे हुए थे और हमारे बच्चे भी काफ़ी डेडिकेशन से लगे थे इसमें, और काफ़ी दूर दूर से बच्चे आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और लगातार ये 45 दिन की हमारी ट्रेनिंग थी। हमारी कलेक्टर साहिबा ऋचा प्रकाश चौधरी जी ने के मार्गदर्शन में ये हमने स्टार्ट किया था और ये हम लगभग एक महीने की ट्रेनिंग है अभी आगामी इस पर हम रेसिडेंशियल ट्रेनिंग की प्लानिंग हमारी कलेक्टर मैडम का है। तो ये सारे बच्चे दूर से आ रहे हैं, इससे साबित होता है कि इन लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। और ये चार दिसंबर से जो है रैली हमारी जो है फिजिकल वाली जो परीक्षा होगी ये रायगढ़ में आयोजित होगी। इसके लिए हमारे बच्चे प्रयास कर रहे हैं और मैं समझता हूँ इसमें से काफ़ी बच्चे हमारे उस पर सफल भी होंगे। और हमारी ये जो ट्रेनिंग है वो तीनों ब्लॉक में चल रही है, durg में भी है, धमधा और पाटन में भी चल रही है। तो सभी जगह पे हमारे ट्रेनर्स काफ़ी मेहनत कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे ज़िले से इस पर सफल होंगे।
बिल्कुल सर, बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं सर जो करना चाहते हैं, Agniveer में आगे बढ़ना चाहते हैं, उनको रास्ता नहीं पता है, वो शायद कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। तो जितने युवा यहाँ खड़े खड़े हुए हैं, क्या वो सब मिसाल बनने वाले हैं सर?
बिल्कुल मिसाल बनेंगे। और पिछली बार भी जो रैली हुई थी उसमें लगभग सत्तर बच्चे हमारे ज़िले से बिल्कुल क्लियर किए हैं।
durg जिले से
और इस बार भी बिल्कुल बिल्कुल इस बार भी हम उम्मीद करते हैं कि मैक्सिमम बच्चे इस पे सफल होंगे।
यानी मौजूदा वो होंगे भी सेना में।
और हमारी कोशिश ये रहती है कि अधिकांश बच्चे यहाँ पर आएँ, प्रशिक्षण प्राप्त करें, क्योंकि शासन हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय काफ़ी इनिशिएटिव भी ले रहे हैं इसमें और वो चाहते हैं कि पूरे प्रदेश से अधिकांश बच्चे हमारे सफल हों। इसी के को लेकर के सभी ज़िलों में लगभग ये प्रशिक्षण कार्यक्रम चल रहा है। हमने इसके पहले इन बच्चों को रिटन एग्ज़ाम की भी कोचिंग दी थी, जो ऑनलाइन कोचिंग रही है। इनमें अधिकांश बच्चे हमारे कोचिंग लिए भी हैं। तो शासन ये चाहता है कि अधिकांश बच्चे ज़िले पूरे प्रदेश से Agniveer में जाएं, क्योंकि Agniveer में जाने से बच्चों को आने वाले भविष्य इनके काफ़ी उज्जवल है। क्योंकि चाहे वो पुलिस भर्ती की बात करें या B S F, C C I S F, इन सभी में रिजर्वेशन का प्रोविज़न अभी इन बच्चों के लिए हो गया है। तो मैं समझता हूँ कि इनके लिए काफ़ी अच्छा फ्यूचर है।
बिल्कुल, जॉब अपॉर्चुनिटी की बात हमने पहले भी आपसे की थी सर कि कितनी है आगे।
जी बिल्कुल, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। वही मैं कह रहा हूँ कि फॉरेस्ट गार्ड तक में भी जो है अभी रिजर्वेशन इनके लिए कर दिया है। जब बच्चा चार साल की ट्रेनिंग वहाँ से करके आएगा तो नेचुरली इनके आ, इनका फिजिकल आ, वो जो है काफ़ी अच्छा होगा और ये बाकी बच्चों से बेहतर कर पाएंगे।
बिल्कुल सर, एक बार एकदम शॉर्ट में बता देंगे कि कैसे आप लोगों से जुड़ सकते हैं, कैसे जो कैंडिडेट हैं जिनको नहीं पता है थ्योरी की तैयारी और प्रैक्टिकल की तैयारी किस प्रोसेस से कर सकते
देखिए, हम लोग नियमित रूप से इसके लिए प्रयास करते हैं, न्यूज़पेपर्स के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से हम लोग नियमित रूप से प्रयास करते हैं। जब भी इसके लिए ट्रेनिंग स्टार्ट होती है तो हम न्यूज़पेपर के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से हम लोग लोगों तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करते हैं कि ट्रेनिंग में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सम्मिलित हों।
हैं। बिल्कुल सर, कितनी समस्याएं आती हैं लगातार ट्रेनिंग एक डेढ़ महीने से आप लोग करा रहे हैं, कहाँ सबसे ज़्यादा तकलीफें आती हैं बच्चों को ट्रेनिंग देने में?
तकलीफ़ी तकलीफ़ें जो है सर, मेन तो ये है कि तकलीफ़ बहुत आई। हम लोग जब शुरू से चालू किए, 21 अगस्त से चालू हुआ है, 45 दिन होने वाला है। तो बच्चे गांव से हैं और बहुत फ्रेशनेस बच्चे हैं, क्योंकि इसमें पूरे वैसे तो तीनों ब्लॉक में चल रहा है, durg, धमधा और पाटन में, लेकिन यहाँ पर सर durg में कुछ कुछ बच्चे जो है बाहर से, बालोद से और राजनांदगांव से, डोंगरगढ़ से भी बच्चे कुछ कुछ मतलब यहाँ पे रेंट में रह कर प्रैक्टिस कर रहे हैं।
कहाँ कहाँ के बच्चे हैं सर जो अभी खड़े हैं?
और दिक्कतें तो हैं क्योंकि वहाँ गांव से आए हैं, वहाँ कोई प्रकार का कोचेस नहीं था। यहाँ आने से उन लोगों को इतना अच्छा बेनिफिट मिला है कि बच्चे लोग चाह रहे हैं कि हम लोग और कंटिन्यू करें, क्योंकि शासन की मंशा। और सबसे पहले शासन chhattisgarh सरकार को धन्यवाद देना चाहूँगा जो इस Agniveer युवाओं के लिए इतना अच्छा अवसर दिया है। और हमारे कलेक्टर मैडम जी, हमारे आदरणीय संयुक्त संचालक महोदय जी को धन्यवाद देना चाहूँगा जो बच्चों को इतने अच्छे से मोटिवेट कर रहे हैं। हम लोग ये चाह रहे हैं सर, ये जो भर्ती है, ये मेरा व्यक्तिगत मंशा है, इसको जो भर्ती जो है इसको लगातार आर्मी पुलिस भर्ती को सालों साल कराए सरकार, इससे क्या है बच्चे का भविष्य बनेगा। क्योंकि गांव के जो गरीब बच्चे सर दसवीं पास होकर के भटक जाते हैं, क्योंकि एजुकेशन इतना महंगा है। अगर इस चीज़ को लगातार साल भर तीन सौ पैंसठ दिन शासन अगर करे तो बहुत ही आने वाले समय में रोज़गारों की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये है कि अगर ये सारे बच्चे आप लोगों के पास आए तो सारी सुविधा का वो हो जाएगा हल।
जी, सुविधा का हल सर हम लोग अच्छे से प्रैक्टिस दे सकते हैं। और एक चीज़ और है, चूँकि पैंतालीस दिन का है, इसके बाद दो महीने की जो ड्यूरेशन है सर, एक महीना जो बच्चे अभी जो गैप होगा, इसकी कमी को हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि बच्चे अपने स्तर पे करें। और हम लोग अपने व्यक्तिगत नायर सर हम दोनों चर्चा कर रहे थे, अगर एक महीने का जो समय है, क्योंकि ग्रुप में प्रैक्टिस करने से अलग होता है सर, अब इन लोग अपने से जाएंगे तो क्या है उस वो परफॉर्मेंस करेंगे कि नहीं इसके हम नहीं बोल सकते, लेकिन हम लोग हाँ तो हम लोग प्रयास ये करेंगे कि अपने से समय दे करके, अपने जो ड्यूटी है वहाँ समय दे करके जो durg के बच्चे हैं उसको हम लोग बुला के हफ्ते में दो दिन तीन दिन गाइडेंस करेंगे।
गाइडेंस की कमी भी होती है।
आदरणीय विनोद नायर सर bhilai जयंती स्टेडियम में देते हैं, तो हमने बच्चों को कहा जो बेटा जो भिलाई से आते हैं वो स्टेडियम में आ सकते हैं। और मैं खमरिया जो है धनोरा से लगा, वहाँ मैं बच्चों को सत्रह साल से निःशुल्क ट्रेनिंग देता हूँ। वहाँ उतई वाले जो बच्चे हैं अब एक महीना है वह आ सकते हैं।
ये ट्रेनिंग भी निःशुल्क है?
ये ट्रेनिंग निःशुल्क है सर, हम लोग भी निःशुल्क ही ट्रेनिंग देते हैं सर।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी एक बार जो युवा हैं जो लगातार तैयारी कर रहे हैं, पसीने बहा रहे हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। इतना पसीना बहा रहे हैं, कितनी तैयारियां हो चुकी है अब?
ये सर हम गांव से आते हैं तो गांव में हमें, मैं खोपली से आता हूँ, यहाँ से 20 किलोमीटर दूर पड़ता है।
हम्म, कौन से गांव से?
वहाँ हमें कोच की सुविधा नहीं थी। ये सर लोग के माध्यम से हमें पता चला कि durg में हमें ट्रेनिंग दिया जा रहा है रविशंकर स्टेडियम में, तो हम लोग वहाँ से आके सुबह अपने रनिंग करते हैं और सर के माध्यम से हमें अच्छा ट्रेनिंग दिया जा रहा है। पहले हम इतना दौड़ नहीं पाते थे, अब बहुत ही अच्छा दौड़ पाते हैं।
हम्म, आप लोगों का खेल वाला हिस्ट्री भी रहा है?
नहीं सर, ऐसा कुछ हिस्ट्री नहीं रहा खेल।
अभी अभी ही शुरू किया है सब?
हाँ, अभी शुरू किए हैं।
हम्म,
पहले कोच की कोई सुविधा नहीं थी, इसलिए हम लोग खेल वेल से सब पीछे थे, रनिंग इतना हो नहीं पाता था। और सर के बदौलत आज इतना अच्छा हम लोग दौड़ लेते हैं।
ठीक है, कैसी तैयारी चल रही है?
सर तैयारी बहुत अच्छा चल रहा है। मैं मतलब नमस्कार, मेरा नाम शुभम साहू, मैं खड़ागढ़ ज़िले से हूँ। सर यहाँ जो ट्रेनिंग चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है। जब मैं अपने गांव तरफ ट्रेनिंग मतलब तैयारी करता था तो मेरा टाइमिंग छः बीस के करीब आता था, मतलब जो कि आर्मी के लिए वही सोलह सौ मीटर में।
कितने मीटर में? 1600 मीटर में।
हाँ, बहुत ज़्यादा टाइमिंग आ जाता था। लेकिन मैं जब से यहाँ आया हूँ सर लोग के माध्यम से मतलब तैयारी जो कर रहा हूँ तो मेरा यहाँ टाइमिंग पाँच पैंतालीस के अंदर आ जाता है। और अभी जो तैयारी मतलब दो, दो महीना टाइम है, अगर लगातार तैयारी करते रहूँगा तो एक्सीलेंट मार दूंगा।
क्या बात है, ये कॉन्फिडेंस आ गया यहाँ ट्रेनिंग करके, ये बात है ज़रूर।
Yes sir, yes sir, yes sir.
और क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या क्या चीज़ों की ट्रेनिंग हो रही है यहाँ पर, कौन कौन से खेल?
सर यहाँ सभी चीज़ों की ट्रेनिंग अच्छे से दी जा रही है, जिसमें 1600 मीटर तथा बीम मेन है, जिसमें अभी प्रैक्टिस के दौरान आधे से ज़्यादा बच्चे अभी पाँच तीस के अंदर भी और पाँच चालीस के अंदर भी दौड़ ले रहे हैं।
आप लोग सभी साथ में हैं तो एक दूसरे को देखकर लगता होगा सबका सिलेक्शन हो रहा है।
Yes sir.
पूरे इतना कॉन्फिडेंट है?
Yes sir.
क्या बात है, सब मिल मिलाप करके रहते हैं।
Yes sir.
<laughs> युवती अभी हमारे साथ में, आप लोगों की तैयारियां कैसे चल रही है?
मेरा नाम त्रेता है, त्रेता साहू है।
हम्म,
मैं धौरा भाटा से हूँ। मैं यहाँ durg में रह के, पीजी में रह के यहाँ कोचिंग करने आती हूँ।
कहाँ से आ रहे हैं आप?
यही durg से आती हूँ सर।
अच्छा, हम्म,
जिला प्रशासन द्वारा हमें विनोद नायर सर जी और, और बालक दास सर, सर द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही है, जिसमें हम बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं।
हम्म,
पहले पहले, पहले जब हम लोग करते थे तो खुद से हमें को-, कोच भी नहीं था तो हम कर नहीं पाते थे, लेकिन अभी सर के द्वारा हम बहुत आगे जा चुके हैं।
बिल्कुल, खुद में तरक्की दिखती है, इम्प्रूवमेंट दिखता है पहले के उसमें।
Thank you.
जय हिंद सर, मेरा नाम वीनू निषाद है, मैं भिलाई तीन सिरसा कला की रहने वाली हूँ।
जी।
यहाँ जिला प्रशासन द्वारा 45 दिनों का कैंप लगा है, उसमें हम लोग को बहुत फ़ायदा हुआ है। रनिंग में भी बहुत बदलाव हुआ है। जब मैं पहले दौड़ती थी तो 15 मिनट बस दौड़ती थी, अब लेकिन यहाँ आने से ट्रेनिंग लेने से एक घंटा रेगुलर हो सकता है और 1600 मीटर का ट्रायल देने से नौ मिनट होता था, जिसमें यहाँ आने से मैं एक्सीलेंट मार सकती हूँ। और हम चाहते हैं कि और जिला प्रशासन से कि ये ट्रेनिंग और बढ़ा दिया जाए, क्योंकि ये रुक जाएगा तो हम जैसी स्थिति में थे वैसे ही आ जाएंगे।
तैयारी तो कर सकते हैं ना लगातार?
अपने से तैयारी होगा तो नहीं होगा सर इतना।
कोई ना कोई गाइडेंस, कोई सर रहे, कोई कोच रहे तो सही होती है तैयारी।
हाँ हाँ।
ठीक है, तैयार हैं अब?
यस सर, जय हिंद सर।
जय हिंद।
मेरा नाम हेमा वर्मा है, मैं रवेलीडी से आती हूँ। हम लोग चाहते हैं कि ये ट्रेनिंग और बढ़ाया जाए। ये ट्रेनिंग लगने के बाद हम लोग को बहुत मदद मिलती है। पहले हम लोग बिल्कुल भी नहीं कर पाते थे, हम लोग को वर्कआउट का बिल, बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। हम लोग चाहते हैं इसको और भी बढ़ाया जाए जिससे हम लोग को और भी आगे मदद मिले, हम लोग फिजिकल का ट्रेनिंग अच्छे से कर पाएँ।
दो महीने बाद है रायगढ़ में जो होने वाला है।
यस सर. Yes sir.
बिल्कुल। तो सर एक लास्ट, दो लास्ट सवाल है मेरे पास। दो, पहला सवाल ये सर कि चार तारीख रायगढ़ में क्या कुछ होने वाला और कब होने वाला, वो एक डिटेल बता दीजिए।
देखिए सर, जो लिखित परीक्षा जिन बच्चों ने पास किया है Agniveer का, ये बहुत खुशी की बात है और पूरे प्रदेश से लगभग आठ हज़ार के आसपास बच्चे जो है इसमें पास किए हैं। इसमें आ, इन बच्चों का फिजिकल वहाँ पर परीक्षा होगी, जिसमें इनको सबसे पहली बात की रनिंग कराई जाएगी। सोलह सौ मीटर का दौड़ पाँच मिनट चालीस सेकंड में इनको कंप्लीट करना होता है। बीम लगाना, बैलेंसिंग होता है, जिग जैग बैलेंसिंग होता है, गड्ढे कूदना है, ये सब चीज़ें इनको बच्चों को करना है। आमतौर पे बाकी चीज़ें तो कर लेते हैं, सोलह सौ मीटर का दौड़ जो सबसे इम्पोर्टेंट है उसकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, ड्यूरेशन मायने रखती है, क्योंकि इसी ग्राउंड पर पहले आ, चार तीन रैलियाँ ऑलरेडी हो चुकी हैं, तो durg जिले के बच्चों को पता है और हम हमको भी अनुभव है इस चीज़ का कि किस तरह से दौड़ाया जाता है।
ड्यूरेशन मायने रखती है।
तो दौड़ की प्रैक्टिस सबसे इम्पोर्टेंट है। दूसरा चीज़ बीम लगाना है, जो आ, आ, थोड़ा सा टफ काम होता है और ये बच्चों की प्रैक्टिस भी लगातार यहाँ पे चल रही है। तो मुझे लगता है कि हमारे यहाँ के बच्चे जो है काफ़ी अच्छा इसमें कर लेंगे।
बिल्कुल सर, आखिरी सवाल एकदम शॉर्ट में बताइएगा, बच्चों की डिमांड है कि ये ट्रेनिंग और बढ़ा दी जाए।
जी बिल्कुल, मैं पहले ही मैं बता चुका हूँ कि हमारे ज़िले की कलेक्टर आदरणीय ऋचा प्रकाश चौधरी जी खुद ही इनिशिएटिव ले रही हैं। इन बच्चों की लगभग एक महीने की रेसिडेंशियल ट्रेनिंग हम लोग यहाँ पर कराएंगे इन बच्चों को।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी आप बताइएगा कमेंट करके कि युवाओं का जोश आपको देखकर कैसा लगा। एक बार सभी मेरे साथ बोलेंगे, भारत माता की वंदे, भारत माता की जय, जोहार।
जय जय chhattisgarh.